Rohit Sharma और Virat Kohli ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की जीत के बाद टी ट्वेंटी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया था। ऐसे में अब वह वनडे और टेस्ट में खेलना जारी रखेंगे। गौतम गंभीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन दोनों खिलाड़ियों पर बात करते हुए कहा कि विराट और रोहित अब टी ट्वेंटी से संन्यास ले चुके हैं, इसलिए अब हमें उम्मीद करनी चाहिए कि वे बाकी फॉर्मेट के खेलने के लिए टीम में ज़्यादा से ज़्यादा उपलब्ध रहेंगे। गंभीर ने आगे कहा कि उन्होंने दिखाया है कि वह बड़े मंच पर क्या कर सकते हैं, दोनों में काफ़ी क्रिकेट बाकी है। अगर उन्होंने अपनी फिटनेस बरकरार रखी तो चैंपियंस ट्रॉफी फिर 2027 वर्ल्ड कप भी खेल सकते हैं। 2027 में अगला वर्ल्ड कप खेला जाएगा। इस हिसाब से अगले वर्ल्ड कप तक रोहित उनतालीस और कोहली 38 साल के हो जाएंगे। टूर्नामेंट अगर सितंबर से नवंबर के बीच हुआ तो रोहित 40 और कोहली उनतालीस साल के हो जाएंगे। ऐसे में इन खिलाड़ियों को आने वाले समय में अपनी फिटनेस पर काफी काम करना होगा। दोस्तों, आपको क्या लगता है, विराट और रोहित 2027 का वर्ल्ड कप खेल पाएंगे?